बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के वीडियो में मेरे साथ उमर, जिसकी टिकटॉक पे वीडियो भी है मेरे साथ, और आज फिर बनाएंगे इंशाल्लाह, इसके 10 मंथ के रिज़ल्ट दिखाएंगे। और Hair transplant के बाद उमर का जो इंट्रोडक्शन है, उमर मेरे साथ बहुत अटैच्ड है, क्योंकि ये जिस मेडिकल कंपनी में जिसका मैं आप लोगों को मिनोक्सिडिल लिखता हूँ, ये इसकी कंपनी उसी कंपनी से ताल्लुक़ रखता है। तो ये रेगुलर आते हैं, मैं हर हफ्ते 10 दिन में मुलाकात हो जाती है, इसका फॉलोअप भी करता हूँ। तो इसने जब ट्रांसप्लांट किया तो चौथे महीने पे इसने मुझे कहा था कि सर मेरे साथ वीडियो बनानी है कि टिकटॉक पे दे दो ताकि मैं थोड़ा मशहूर हो जाऊँ। तो मैंने कहा चलो इससे मैं ज़्यादा मशहूर कर दूँगा आपको, यूट्यूब पे डाल देते हैं। तो आज ये यूट्यूब की वीडियो है। आ, उमर के कुछ चीज़ें जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। पहले तो डोनर साइट, कल टिकटॉक पे एक बंदे ने कमेंट किया था कि सर आपने मेरा डोनर साइट ख़राब कर दिया है। ट्रांसप्लांट के बाद डोनर साइट बिल्कुल वर्जिन नहीं होता है, क्योंकि इसे हम जो रूट्स निकाल लेते हैं तो वो रूट्स वहाँ पे दोबारा नहीं आते हैं, वो फ्रंट पे ग्रोथ कर लेते हैं। तो डोनर साइड जो है ना ट्रांसप्लांट के लिए ज़रूरी है कि उसको हम ख़राब करें और आगे लगा दें। यानी ख़राब इन सेंस कि वो अगर आप शेव कर दे तो यहाँ पे नज़र आएंगे कि इससे ग्राफ्ट लिए हुए, लेकिन नॉर्मली आप देखो इसका ट्रांसप्लांट हुआ हुआ है, इसमें फिर भी इतने बाल है कि इससे एक्सेशन हो सकते हैं। ये बाल बहुत छोटे छोटे रखते हैं, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह इसकी स्कारिंग नज़र नहीं आती है। हाँ, जिन लोगों का डोनर बहुत वीक होता है तो वो इससे थोड़ा ज़्यादा जो है ना वो हो जाती है, हार्वेस्ट हो जाता है, क्योंकि आगे मरीज़ मांगता है कि मुझे ग्राफ्ट भी ज़्यादा लगा दे, एरिया भी ज़्यादा कवर कर दे, तो ज़ाहिर है कुछ खोने के लिए कुछ कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो डोनर साइट आप डोनेट करेंगे फिर ट्रांसप्लांट होगा, फिर जितने ज़्यादा ग्राफ्ट लगाएंगे तो उतने ही ग्राफ्ट डोनर साइट से निकालेंगे। तो मैंने सोचा आप लोगों को ये चीज़ मैं एक्सप्लेन कर दूँ डोनर साइट के बारे में कि डोनर साइट वाकई इन सेंस ख़राब तो नहीं बोल सकते, लेकिन वीक हो जाता है, वहाँ से हम ग्राफ्ट निकाल लेते और वो ग्राफ्ट जो है ना दोबारा वहाँ पे नहीं उगते। लेकिन डोनर साइट अगर बाल आप थोड़े बड़े रखें तो इसमें नज़र नहीं आते कि यहाँ से बाल लिए गए हैं। तो उमर का आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है, लेकिन एक चीज़ इसमें मैं नोट करता हूँ जो आप लोगों को भी बताना चाहता हूँ। उमर की स्किन बहुत आयली है, Hairline माशाल्लाह बहुत नेचुरल है, आ, लेकिन इसके ये फ्रंट वाले इस पोर्शन पे मुझे लग रहा है कि इसकी जो इंसिजन की जो डाट्स है वो नॉर्मल से मुझे थोड़े ज़्यादा बड़े लग रहे हैं, लेकिन हालांकि इतने नहीं है, आ, क्योंकि आयली स्किन में अक्सर ये मसला होता है, आ, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह इसका बहुत ही नेचुरल है। इसको अगर आप लोग थोड़ा जूम करके दिखा दे, ये इसका hairline थोड़ा जूम करना, ये आ, बिल्कुल पता नहीं चल रहा है। ये तो मुझे पता है कि इसका ट्रांसप्लांट हुआ है, आ, लेकिन hairline बहुत ही नेचुरल है, हंड्रेड परसेंट इसको आप नेचुरल बोल सकते हो, क्योंकि हम इंसान है, अल्लाह की तरह तो नहीं बना सकते, लेकिन अगर हम इस तरह बना ले तो हम इसको हंड्रेड परसेंट नेचुरल बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है ना वो बिल्कुल पता नहीं चलते। हाँ, कोई इस तरह बंदा हो कि ख़ुद बाल्ड हो या ट्रांसप्लांट पे बहुत रिसर्च किया हो या इस चीज़ का डॉक्टर हो, शायद वो पहचान ले, लेकिन नॉर्मली इसका पता नहीं चलते। इसकी डेंसिटी आप लोग देख ले, उम्र की बिफोर वाले हम साथ अटैच करेंगे। अब ये डेंसिटी बहुत रीज़नेबल डेंसिटी है। मैं हमेशा कहता हूँ कि ट्रांसप्लांट में इतनी डेंसिटी नहीं होती है जितना अल्लाह ने बनाया होता है, लेकिन फिर भी अगर आपके सर पे इतने बाल आ जाए कि इसमें आप हेयर स्टाइल बना सके और इसमें आप जो है ना वो किसी को पता ना चले, hairline नेचुरल हो, तो ये बहुत ही परफेक्ट रिज़ल्ट होता है। तो ये रहा उम्र के दस महीने का रिज़ल्ट आप लोगों के सामने। इसका hairline सब कुछ आप लोग देख सकते हो। बाकी उम्र से रिव्यू लेंगे कि ये तो हमेशा आते हैं मेरे क्लिनिक में, अक्सर दो दो तीन तीन घंटे बैठा होता है मेरे लिए मिलने के लिए। तो बाहर के हालात इसको मुझसे ज़्यादा पता है, क्योंकि ये अक्सर आते हैं तो कभी पंजाब के मरीज़ों के साथ, कभी सिंध के मरीज़ों के साथ बैठा होता है। तो थोड़ा रिव्यू उमर से भी लेंगे। जी उमर।
अस्सलाम वालेकुम। सर से मेरी रेगुलर मुलाकात होती है। मैं रेगुलर यहाँ आता हूँ और जितने भी पेशेंट होते हैं वो सेटिस्फाइड यहाँ से जाते हैं। मेरी जो ट्रांसप्लांट हुआ था, आज तक कोई ये नहीं कहता कहता कि आपने ट्रांसप्लांट किया हुआ है। नेचुरल लुक बिल्कुल आता है। तो जितने भी डॉक्टर से मैं मिलता हूँ या जितने भी कुलीग से मैं मिलता हूँ ना, तो वो कहते हैं कि आपके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। और
अच्छा, ये मेरी तरह जो बालों के हेयर फॉल ट्रीटमेंट करते उन्हीं डॉक्टरों के पास विज़िट करते, क्योंकि इसकी जो मेडिसिन है वो इसी कामों के लिए यूज़ होती है। इसकी जो कंपनी के मिनॉक्सिडिल है, नक्सिडिल के नाम से आती है, वो इसको भी ख़ुद मैंने यूज़ कराया है। मैंने कहा इसी को आपने यूज़ करना होगा ना, तो माशाल्लाह उसका भी रिज़ल्ट अच्छा है। और दूसरी बात ये कि मैं उमर से ये पूछना चाहता हूँ कि आप तो डर्माटोलॉजिस्ट के पास, दूसरे Hair transplant वालों के पास जाते हैं, वो क्या कहते हैं आपके ट्रांसप्लांट के बारे में?
वो कहते हैं कि आपकी ट्रांसप्लांट की रिज़ल्ट काफ़ी अच्छी आई हुई है और ये आपकी जो है लाइन है ये फुल हंड्रेड परसेंट नेचुरली दिखती है। जी सर।
बाकी आप इतने कंफ्यूज हो, आज बात ही नहीं कर सकते हो। वैसे ये रूटीन में बहुत बातें करते हैं मेरे साथ, तो कैमरे के सामने पता नहीं कंफ्यूज हो गया।
कैमरे के सामने नहीं कर सकता।
तो मैं यही देखना चाहता था, मैं ख़ुद मालूम करना चाहता था कि वो दूसरे डॉक्टर इसके ट्रांसप्लांट के बारे में क्या कहते हैं। तो वो माशाल्लाह ये मुझे बताता है कि अक्सर कि फ़लाने डॉक्टर के पास गया था, उसने कहा नहीं ये तो हमें यकीन भी नहीं आता है कि ये ट्रांसप्लांटेड है, और कभी फ़लाने डॉक्टर का बता देता है, लेकिन आज आप लोगों को नहीं बता सकते हैं। तो ये रहा उम्र के दस महीने का result. Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।